हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आई होप कि बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम class 9 का ये जो आपका maths का compartment exam का क्वेश्चन पेपर है, तो आज के इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमारा ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन। क्या बोला गया है, यदि x square plus a x plus पाँच का एक गुणनखंड x माइनस एक हो तो a का मान होगा। तो इसमें हमसे a का मान पूछा गया है। तो देखिए इसका सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे, ये मैं आपको प्रॉपर तरीके से सॉल्व करके समझाऊंगा ताकि आपके मन में कोई भी डाउट ना रहे। लेकिन ये हमारा एमसीक्यू है, यहाँ पर देखिए चार ऑप्शंस हमें दिए गए हैं, इसमें से हमें राइट ऑप्शन को टिक करना है। तो कैसे बताएंगे a का मान? सबसे पहले ये जो हमें गुणनखंड दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है हमें, x माइनस वन, तो इसके इक्वल में जीरो लिख के और यहाँ से हम x की वैल्यू निकालेंगे तो ये माइनस वन इधर जाके प्लस का वन हो जाएगा, तो x की वैल्यू वन आ गया। अब इस x की वैल्यू को ये जो दिया गया है x square plus a x plus पाँच, इसमें हम रख देंगे। तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर है तो x की जगह पर वन लिखेंगे और फिर ये स्क्वायर प्लस में क्या है ए एक्स, तो ये ए एक्स की जगह पर वन प्लस में फाइव, ठीक है, और इसके इक्वल में जीरो लिखेंगे तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, प्लस ए का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आएगा, प्लस फाइव इक्वल्स टू जीरो, तो यहाँ से वन प्लस फाइव सिक्स हो गया, तो सिक्स इधर जाके क्या हो जाएगा माइनस का सिक्स, इधर बचेगा ए, तो ए की वैल्यू माइनस सिक्स आ गया, यानी कि ये देखिए सी ऑप्शन में हमें माइनस सिक्स दिया हुआ है, इसीलिए फर्स्ट का ये सी वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो इसमें क्या बोला गया है, यदि एक समचतुर्भुज की दो क्रमागत भुजाएं तीन एक्स माइनस छह और एक्स प्लस चौदह हो, तब समचतुर्भुज की प्रत्येक भुजा का माप होगा। तो इसमें हमसे समचतुर्भुज की प्रत्येक भुजा का माप पूछा हुआ है, यानी कि हमें रोम्बस की प्रत्येक भुजा का मान बताना है। तो हमें जैसे कि पता है कि जो हमारा एक समचतुर्भुज होता है इसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं। तो यहाँ पर हमें ये दो भुजाएं दी गई हैं, कितनी कितनी, एक तो हमें दिया हुआ है थ्री एक्स माइनस सिक्स और दूसरा दिया हुआ है एक्स प्लस फोर्टीन। तो दोनों को हम इक्वल में लिख देंगे क्योंकि सभी भुजाएं बराबर होती हैं रोम्बस की। तो यहाँ से ये x इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो थ्री एक्स में से x माइनस करेंगे तो टू एक्स बचेगा, इधर फोर्टीन है, ये माइनस सिक्स इधर जाके प्लस हो जाएगा तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, तो x की वैल्यू हमारा टेन आ गया। ठीक है, अब हमसे क्या पूछा है, समचतुर्भुज की प्रत्येक भुजा का माप। तो इन दोनों में से किसी एक को हम ले लेते हैं, इसको ले लेते हैं थ्री एक्स माइनस सिक्स को। तो सबसे पहले क्या है, थ्री, तो यहाँ पर थ्री लिखेंगे। फिर x है तो x की वैल्यू हमने टेन निकाला है तो यहाँ पर टेन लिखेंगे, माइनस में क्या है सिक्स, ये आप देख सकते हैं। तो ये हो जाएगा तीस माइनस छः यानी कि चौबीस। ठीक है, तो इसीलिए समचतुर्भुज की प्रत्येक भुजा का माप कितना हो जाएगा, चौबीस सेंटीमीटर। ठीक है, तो चौबीस हमारा ये रहा बी ऑप्शन में, सेंटीमीटर नहीं दिया है हमें, सिर्फ चौबीस दिया गया है, तो इसीलिए बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सेकंड क्वेश्चन का। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसमें बोला है मूल बिंदु का निर्देशांक है। तो मूल बिंदु का क्या निर्देशांक होता है, जैसे देखिए यहाँ पर ये होता है हमारा मूल बिंदु, तो इसका निर्देशांक हमेशा जीरो जीरो का होता है। ठीक है, यानी कि x की वैल्यू भी जीरो होता है और y की वैल्यू भी जीरो होता है यहाँ पर मूल बिंदु का निर्देशांक। तो इसीलिए जीरो जीरो ये रहा डी ऑप्शन में, इसीलिए थर्ड का डी ऑप्शन करेक्ट है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें बोला है रूट बत्तीस डिवाइडेड बाय रूट दो बराबर है, तो किसके बराबर होगा, इसको भी हम सॉल्व करके देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या दिया हुआ है हमें, रूट बत्तीस, डिवाइड का मतलब क्या होता है, बटे में, तो बटे में आ जाएगा हमारा रूट दो। अब यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो ये जो रूट दो है यानी कि हर जो है ये रूट में है, तो इसीलिए इसका प्रमेयकरण कर देंगे, यानी कि ऊपर भी रूट दो का गुणा और नीचे भी रूट दो का गुणा कर देंगे। तो रूट बत्तीस और रूट दो का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा रूट चौंसठ बटे में इनका गुणा करेंगे तो दो आएगा। अब चौंसठ का रूट यानी कि चौंसठ का वर्गमूल क्या होता है, आठ बटे में दो, दो एकम दो, दो चौक आठ, यानी कि हमारा आंसर चार आ रहा है। तो चार देखिए ये रहा बी ऑप्शन में, यानी कि फोर्थ का बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, इसमें क्या बोला है कि यदि M और N के बीच में एक बिंदु P स्थित है तथा MP का मध्य बिंदु C है तो, तो इनमें से हमें राइट ऑप्शन को टिक करना है। तो कैसे करेंगे देखिए, हमें बोला है कि M और N के बीच में एक बिंदु P स्थित है। मान लीजिए ये हमारा M है और ये मान लेते हैं हमारा N है, तो इनके बीच में एक बिंदु है हमारा P। ठीक है, तो हमसे बोला है कि MP का मध्य बिंदु C है, यानी इस MP का मध्य बिंदु ये रहा जिसका नाम C है। तो सबसे पहले ऑप्शन दिया हुआ है MC प्लस PN, यानी MC प्लस ये पी एन बराबर एम एन, यानी कि ये पूरा। तो क्या ये सही है? ये सही नहीं है, ये गलत है। दूसरे में दिया है M P plus C P, यानी कि एम पी इतना प्लस ये सी पी इतना बराबर एम एन बोला है, यानी कि ये पूरा, तो ये भी सही नहीं है। यहाँ देखिए M C plus C N, यानी कि ये एम सी इतना और ये सी एन इतना बराबर एम एन, यानी कि ये पूरा, तो ये इतना और ये इतना मिलकर ये पूरा बन रहा है, इसीलिए हमारा ये सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, तो फिफ्थ नंबर का सी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद देखिए सिक्स्थ क्वेश्चन, इसमें बोला है कि यदि समीकरण, ये समीकरण दिया हुआ है का एक हल एक माइनस दो है तो P का मान है। तो इसमें हमसे P का मान पूछा है, बहुत ही इजी है। देखिए कैसे करेंगे हम। सबसे पहले ये जो हमें दिया गया हल, इसमें ये जो फर्स्ट वाला नंबर है एक, ये होता है हमारा x का मान, और ये जो माइनस दो है ये होता है y का मान। तो इसमें हम x और y का मान रख देंगे। सबसे पहले दो है तो दो लिखेंगे, x का मान देखिए एक है तो ये एक x की जगह पर, माइनस वाई है तो ये माइनस वाई की जगह पर देखिए y का मान माइनस दो है तो यहाँ पे माइनस दो लिखेंगे, इक्वल में क्या है p, तो ये p हो गया। अब इसके बाद दो एकम दो हो गया, माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, और ये दो इक्वल में p, दो प्लस दो चार बराबर p, यानी कि p की वैल्यू हमारा कितना आ गया चार। तो चार देखिए ये रहा ए ऑप्शन में। ठीक है, इसके बाद अगला सेवेंथ क्वेश्चन, इसमें बोला है कि एक वृत्त की त्रिज्या तेरह सेंटीमीटर तथा इसमें स्थित एक जीवा की लंबाई दस सेंटीमीटर है, वृत्त के केंद्र से जीवा की दूरी है। तो इसमें हमसे वृत्त के केंद्र से जीवा की दूरी पूछी गई है। देखिए कैसे करेंगे हम। हमें बोला है कि वृत्त की त्रिज्या तेरह सेंटीमीटर है और जीवा की लंबाई दस सेंटीमीटर है। तो मान लीजिए कि ये हमारा वृत्त है जिसमें ये वृत्त की त्रिज्या है जो कि तेरह सेंटीमीटर है, और ये मान लेते हैं वृत्त की जीवा है जो कि दस सेंटीमीटर है। ठीक है, तो हमसे बोला है वृत्त के केंद्र से जीवा की दूरी, यानी कि ये वृत्त का केंद्र है और ये जीवा है, तो ये दूरी हमें पता करना है। अब देखिए ये जो है हमारा यहाँ इतना, ये एक समकोण त्रिभुज बन गया है, इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो ये पूरा अगर दस है तो यहाँ से यहाँ तक ये हो जाएगा पाँच, तो इसको हम आधार ले लेते हैं, ये हो जाएगा कर्ण, ये हम निकाल देंगे यानी कि लंब, इसको हम पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे। तो कर्ण यानी कि तेरह, तो ये हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर यानी कि तेरह का स्क्वायर बराबर लंब ये रहा हमारा लंब, हमें नहीं पता तो लंब का स्क्वायर लिख देंगे, प्लस आधार पाँच है तो यहाँ पर पाँच का स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, इधर जाके माइनस हो जाएगा और इधर हमारा बचेगा लंब का स्क्वायर। अब इसमें से इसको घटा देंगे तो 144 बचेगा, स्क्वायर इधर आके स्क्वायर रूट हो गया, इधर बचेगा हमारा लंब। तो 144 का वर्गमूल होता है 12, यानी कि 12 सेंटीमीटर आ गया ये, ठीक है। तो 12 सेंटीमीटर देखिए ये रहा हमारा डी वाले ऑप्शन में, यानी कि सेवेंथ का डी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद एट्थ क्वेश्चन देखिए, दी गई आकृति में यदि ए बी बराबर डी सी तथा कोण ए बी डी बराबर कोण सी डी बी है तो त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम त्रिभुज सी डी बी सिद्ध करने के लिए सर्वांग समता का कौन सा नियम लागू होता है। तो ये हमें आकृति दी गई है, ए बी बराबर डी सी हमें दिया है, ए बी ये रहा और डी सी ये रहा, ये हमें बराबर दिया हुआ है, और कोण ए बी डी और सी डी बी यानी कि कोण ए बी डी ये वाला कोण और कोण सी डी बी यानी कि ये वाला कोण बराबर दिया है। तो ये जो दो त्रिभुज बन रहे हैं, एक ये वाला और एक ये वाला, इनको सर्वांगसम सिद्ध करने के लिए हम कौन सा नियम लागू करेंगे, यानी कि कौन से नियम से ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। तो देखिए दोनों त्रिभुज में इसमें और इसमें ये साइड, ये साइड, ये एंगल, ये एंगल और ये साइड, यानी कि ये उभयनिष्ठ है, कॉमन है, दोनों में आ रहा है, तो इसीलिए साइड एंगल साइड यानी कि एस ए एस नियम से दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे, तो इसीलिए ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा एट्थ क्वेश्चन का, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए क्या बोला है, यदि किसी गोले का आयतन संख्यात्मक रूप से उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर है तो गोले की त्रिज्या होगी। तो हमसे गोले की त्रिज्या पूछी गई है, तो चलिए इसका भी मैं आपको सॉल्व करके बताता हूं। हमें गोले का आयतन और उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल बोला है कि बराबर है, तो गोले का आयतन का क्या फॉर्मूला होता है, ये होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, और गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. दोनों को इक्वल में लिख देंगे क्योंकि दोनों बराबर दिया हुआ है। अब देखिए सबसे पहले ये पाई से पाई कटेगा, यहाँ आर स्क्वायर से ये आर स्क्वायर कट जाएगा, सिर्फ आर बचेगा। यहाँ पर आर क्यूब था, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा तो सिर्फ आर बचेगा। अब ये आर को छोड़ देंगे, ये चार तीन इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और चार डिवाइड हो जाएगा, चार से चार कटेगा तो आर की वैल्यू तीन आ गया, यानी कि त्रिज्या हमारा तीन हो जाएगा। ये रहा बी ऑप्शन में, तो इसीलिए नाइन्थ का बी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद देखिए टेंथ, बोला है कि वर्ग अंतराल 100 से 110 का वर्ग चिन्ह है, तो ये तो बहुत ही इजी है, दोनों को जोड़ के दो से भाग कर देंगे तो वर्ग चिन्ह आ जाएगा। तो ये 100 और 110 210 हो गया, 210 को 2 से भाग कर देंगे तो ये आ जाएगा 105। ये रहा डी ऑप्शन में 105। ठीक है, इसके बाद अगला है इलेवेंथ, 120 डिग्री का प्रतिवर्ती कोण पूछा गया है। तो कुछ नहीं करना, सिर्फ हमें प्रतिवर्ती कोण पूछा है तो 360 डिग्री में से इसको यानी कि 120 डिग्री को माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा 240 डिग्री, यानी कि 120 डिग्री का प्रतिवर्ती कोण 240 डिग्री है। ठीक है, हमें बस 360 में से इसको माइनस कर देना है, तो 240 ये रहा बी वाले ऑप्शन में, यानी कि इलेवेंथ का बी ऑप्शन करेक्ट है। अब देखिए ट्वेल्थ बोला है कि एक समकोण त्रिभुज एबीसी में एबी बराबर बीसी है तो कोण ए का माप है, तो इसमें हमसे कोण ए का माप पूछा गया है। तो मान लीजिए कि ये हमारा त्रिभुज है ए बी सी, इसमें ये हमारा समकोण हो जाएगा। तो इसमें ए बी बराबर बी सी बोला गया है, यानी कि ए बी ये और बी सी ये हमें बराबर दिया है, तो कोण ए का माप पूछा है। तो देखिए ये हमारा पूरा एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, जिसमें से ये अकेला 90 है, तो ये और ये दोनों मिलकर कितने के होंगे, 90 के होंगे। अब ये देखिए ये भुजा और ये भुजा बराबर है, तो किसी भी त्रिभुज में अगर दो भुजाएं बराबर होती हैं तो उनके सामने बनने वाले कोण भी बराबर होते हैं, यानी कि ये कोण और ये कोण बराबर होंगे, तो इसीलिए ये दोनों मिलकर 90 डिग्री के हैं, तो ये अकेला 45 का होगा और ये अकेला भी 45 का होगा, यानी कि कोण ए हमारा 45 डिग्री का है, हमसे कोण ए ही पूछा गया है, तो ये रहा डी ऑप्शन में 45 डिग्री। ठीक है, इसके बाद अगला देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन, समांतर चतुर्भुज एबीसीडी में कोण सी बराबर 108 डिग्री है तो कोण बी का माप है, तो इसमें हमसे कोण बी का माप पूछा गया था। तो कैसे करेंगे हम, मान लीजिए कि ये हमारा एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, इसका नाम दे देते हैं ए बी सी डी। इसमें बोला है हमें कि कोण सी 108 डिग्री है, यानी कि ये वाला कोण 108 डिग्री है, तो कोण बी यानी ये वाला कोण पूछा है। तो इसमें देखिए ये हमारा एक समांतर चतुर्भुज है, तो इसीलिए इस रेखा पर ये जो दोनों कोण है इन दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो इसीलिए 180 में से इसको घटा देंगे तो हमारा ये कोण आ जाएगा, यानी कि कितना बचेगा, बहत्तर डिग्री। तो बहत्तर डिग्री ये रहा सी ऑप्शन में, यानी कि थर्टीन का सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन करते हैं। तो अगला हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। बोला है कि शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र है, तो ये हमारा होता है पाई आर एल, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद फिफ्टीन, यदि कोण एओसी तथा कोण बीओसी एक रैखिक युग्म बनाते हैं तो कोण बीओसी का मान है, तो ये रहा हमारा कोण एओसी और ये कोण बीओसी, ये सिक्स एक्स है और ये थ्री एक्स है, तो ये पूरा मिलकर क्या बना रहे, रैखिक युग्म। तो रैखिक युग्म हमारा कितने डिग्री का होता है, एक सौ अस्सी डिग्री का। यानी कि अगर हम इसको और इसको जोड़ेंगे, यानी कि सिक्स एक्स और थ्री एक्स को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक सौ अस्सी डिग्री। तो यहाँ से ये हो जाएगा नौ एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो x का मान आ जाएगा हमारा बीस। नौ इधर जाके डिवाइड हो जाएगा एक सौ अस्सी में, तो नौ से एक सौ अस्सी को डिवाइड करेंगे तो बीस आ जाएगा। ठीक है, यानी कि x की वैल्यू बीस आ गया। हमसे क्या पूछा है, कोण BOC का मान, कोण BOC ये हमारा है छः एक्स, तो इसीलिए छः एक्स है तो ये छः इंटू एक्स की वैल्यू लिखेंगे बीस, तो ये हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री। ठीक है, यानी कोण BOC एक सौ बीस डिग्री है, ये रहा सी ऑप्शन में। अब इसके बाद देखिए सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन, बोला है कि बिंदु माइनस चार माइनस तीन की वाई अक्ष से लांबिक दूरी है, तो माइनस चार माइनस तीन की वाई अक्ष से लांबिक दूरी पूछी गई है। तो देखिए कैसे करेंगे हम, जैसे कि ये हमारा बिंदु क्या है, माइनस चार माइनस तीन, तो ये माइनस चार माइनस तीन वाला बिंदु कहाँ पर आएगा इस ग्राफ पे, तो देखिए माइनस चार यहाँ पर आएगा कहीं, मान लीजिए यहाँ पर माइनस चार हो जाएगा और माइनस तीन यहाँ पर आएगा, यानी कि बिंदु जो है वो हमारा यहाँ हो जाएगा। तो हमसे पूछा है कि y अक्ष से लांबिक दूरी, इस बिंदु की इस y अक्ष से लांबिक दूरी यानी कि ये दूरी हमें बताना है। तो देखिए जितना ये दूरी है उतना ही ये भी दूरी है, तो ये कितना है, ये है हमारा माइनस चार यानी कि चार, तो इसीलिए y अक्ष से लांबिक दूरी चार हो जाएगा इस बिंदु की। ठीक है, तो इसीलिए सिक्सटीन का ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट रह गया है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको समझा दूंगा।
इसके बाद 17 नंबर देखिए, एक त्रिभुज की दो भुजाएं 8 और यानी 8 सेंटीमीटर व 11 सेंटीमीटर है, व अर्ध परिमाप 16 सेंटीमीटर है, तीसरी भुजा का माप है। तो इसमें तीसरी भुजा का माप पूछा गया है। देखिए हमें अर्ध परिमाप 16 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो ये तो अर्ध परिमाप है यानी कि आधा है परिमाप। तो पूरा परिमाप निकालने के लिए इस 16 का 2 में गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा 32 सेंटीमीटर, यानी कि पूरा परिमाप 32 सेंटीमीटर है। एक भुजा 8 और दूसरी भुजा 11 दी हुई है, तो तीसरी भुजा हम निकाल सकते हैं। कैसे? अगर तीनों को जोड़ेंगे 8 प्लस 11 प्लस तीसरी भुजा को x मान लेते हैं, तो तीनों के बराबर में क्या होता है, परिमाप। परिमाप है 32, तो ये हो जाएगा 8 और 11 19, इधर जाकर माइनस हो जाएगा। तो अगर 32 में से 19 को माइनस करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 13, यानी कि x की वैल्यू 13 आ गया, यानी कि तीसरी भुजा हमारा 13 सेंटीमीटर की है। ठीक है, तो ये रहा हमारा 13 सेंटीमीटर सी वाले ऑप्शन में, तो इसीलिए 17 का सी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट 18 बोला है कि एक समबाहु त्रिभुज का अर्ध परिमाप 60 सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल होगा। तो इसमें भी हमें समबाहु त्रिभुज का अर्ध परिमाप 60 सेंटीमीटर दिया है, तो पूरा परिमाप कितना हो जाएगा, 60 का डबल यानी कि 120 सेंटीमीटर। तो ये समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, तो अगर परिमाप 120 सेंटीमीटर है तो इसकी प्रत्येक भुजा हमारा 40 सेंटीमीटर होगा, यानी कि 40 40 40 समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा होगी। तो हमसे क्षेत्रफल पूछा है तो क्षेत्रफल बड़े ही आसानी से बता सकते हैं। देखिए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला होता है root three upon four into में भुजा का स्क्वायर यानी ए स्क्वायर। तो ये हो जाएगा root three upon four into A यानी कि भुजा है 40, तो यहाँ पे 40 इंटू 40 लिखेंगे। दो बार क्यों, क्योंकि स्क्वायर है। तो ये चार एकम चार, चार दहा चालीस कटेगा, चालीस और दस का गुणा चार सौ, चार सौ गुणा रूट तीन यानी कि चार सौ रूट तीन, ये हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो देखिए चार सौ रूट तीन हमें कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है, ये रहा बी वाले ऑप्शन में दिया हुआ है चार सौ रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, ये हमारा अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन है। तो इसमें बोला है कि 107 गुणा तिरानवे का मान 9951 है, क्या यह अभिकथन सही है? तो इसको हम चेक करेंगे। 107 को हम कैसे लिख सकते हैं, तो 107 को हम सौ प्लस सात लिख सकते हैं और तिरानवे को हम लिख सकते हैं सौ माइनस सात। अब इसमें a plus b a minus b वाला आइडेंटिटी लग रहा है, ठीक है, यानी कि कारण में देखिए यही वाला आइडेंटिटी है a plus b a minus b बराबर a square minus b square. तो ए स्क्वायर यानी ए है हमारा सौ, तो ए स्क्वायर यानी कि सौ का स्क्वायर, सौ का स्क्वायर होता है दस हजार माइनस बी स्क्वायर यानी माइनस बी कितना है सेवन, तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन। अब माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा नाइन नाइन यानी कि नौ हजार नौ सौ इक्यावन आएगा। और यहाँ पर भी बोला है नौ हजार नौ सौ इक्यावन यानी कि अभिकथन हमारा सही है, ठीक है। और इसके अलावा ये जो कारण है ये भी हमारा सही है, क्योंकि इसका जो मान ये आया है तो इसमें ये वाली आइडेंटिटी हम लगा रहे हैं तो हमारा आंसर आ रहा है, ठीक है। यानी अभिकथन और कारण दोनों सही है और इस अभिकथन की ये जो कारण है ये सही व्याख्या भी है। तो इसीलिए देखिए ये हमारा ए ऑप्शन है, दोनों अभिकथन ए और कारण आर सत्य है और कारण आर अभिकथन ए की सही व्याख्या भी है, तो इसीलिए ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है 19 का, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 20, तो इसमें बोला है अभिकथन हमें दिया है कि समीकरण दो एक्स माइनस वाई बराबर दो का एक हल x बराबर दो वाई बराबर दो है, तो क्या ये सही है? इसको हम चेक करेंगे। कैसे चेक करेंगे? ये जो हमें समीकरण दिया हुआ है इसमें हम x की वैल्यू दो और y की वैल्यू दो रख के देखेंगे, अगर बराबर आता है तो फिर हमारा ये सही है अभिकथन। तो देखिए सबसे पहले समीकरण है दो, x है, x की वैल्यू हमारा है दो, फिर माइनस वाई, तो ये माइनस वाई की वैल्यू भी दो है, इक्वल में भी दो ही है, तो ये हो जाएगा दो दूना चार माइनस दो इक्वल्स टू दो, चार माइनस दो दो इक्वल्स टू दो। तो देखिए ये इक्वल आ गया, यानी कि अभिकथन हमारा सही है। अब कारण देख लेते हैं, x और y का प्रत्येक मान समीकरण को संतुष्ट करता है, तो क्या ये सही है? देखिए एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। X की वैल्यू इस बार हम वन ले लेते हैं और y की वैल्यू वन ले लेते हैं। तो अब हम इस समीकरण में x और y की वैल्यू वन और वन लेके देख लेते हैं। तो ये दो, ये वाला x है, फिर तो x की वैल्यू हमने वन लिया, माइनस ये माइनस y, y की वैल्यू वन लिया, इक्वल में टू, ये दो एकम दो माइनस एक बराबर दो, दो माइनस एक एक बचा, इधर दो, तो क्या ये बराबर हैं? नहीं है। तो इसीलिए x और y का प्रत्येक मान समीकरण को संतुष्ट नहीं करता है, यानी कि ये हमारा कारण जो है ये असत्य है। अभिकथन सही है, कारण गलत है। तो ऐसा ऑप्शन देख लेते हैं, ये देखिए सी ऑप्शन में दिया है, अभिकथन ए सत्य है लेकिन कारण आर असत्य है, तो इसीलिए सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का। ठीक है, तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन नंबर 20 तक सॉल्व कर लिया। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 से सेक्शन बी स्टार्ट हो जाता है, तो सेक्शन बी के क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आपको क्वेश्चन नंबर 21 और इसके आगे के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप कमेंट करेंगे तो ही मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा इस क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन का। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड करते ही सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।